राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। भगवान से प्रार्थना करता हूं आप सभी लोग सदैव सुखी और संपन्न रहें। VP COW LOVER चैनल का आप सभी लोगों के चरणों में नमस्कार। आज का टॉपिक है मेरे प्यारे किसान भाइयों कि हम अपनी भैंस की कटड़ी, पड़िया या झोटी की एक साल की जैसे ही हमारी झोटी होती है भैंस की, उसको हम प्रेग्नेंट करा सकते हैं एक साल की होने पर। उसके लिए हमें करना क्या क्या पड़ता है? देखिए, इस संसार में कोई भी कार्य ऐसा नहीं है जो असंभव हो, हर कार्य संभव है। किसी विद्वान ने कहा है, everything possible in this beautiful world if we try by true heart. यदि हम सच्चे हृदय से प्रयास करते हैं तो हमारा हर एक कार्य सफल होता है और हम अपने लक्ष्य में सफलता प्राप्त कर लेते हैं। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमारी भैंस कम से कम समय में गर्भ धारण करे। जैसे हमारी पड़िया होती है, जिसको पाड़ी बोलते हैं, तीन साल में जाकर के कॉमनली देखा जाए तो तीन साल की जब हो जाती है तब गर्भ धारण करती है। यदि हम उसकी अच्छी तरीका से देख रेख करें, उसकी केयर करें, तो वही पाड़ी, कटड़ी, झोटी हमारी एक साल में गर्भ धारण कर जाएगी। बस ज़रूरत किसकी है? अच्छे खान पान और मेंटेनेंस की। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी नए अन्नदाताओं से निवेदन है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारी अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो देखिए, इसके लिए एक स्पेशल फीड तैयार करनी पड़ती है। जो भी हमारी कटड़ी पैदा होती है, बच्चा जिस दिन से पैदा होता है उसी दिन से हमें उसकी स्पेशल देखरेख, special deworming, special care, special feed शुरू करनी पड़ती है। तो मैं सबसे पहले बताने जा रहा हूं कि जो भी हम कटड़ी एक साल में तैयार करना चाहते हैं गर्भधारण के लिए, उसके लिए फीड कौन सी है। आपको 20 किलोग्राम मक्का लेनी है। सभी लोग जानते हैं, कुछ लोग उसको मकई बोलते हैं, मक्का के दाने 20 किलोग्राम। 10 किलोग्राम बाजरा लेना है, बाजरा सभी लोग जानते होंगे। 5 किलोग्राम चना, पाँच किलोग्राम सोयाबीन का बीज दाने, पाँच किलोग्राम चावल, पाँच किलोग्राम मसूर, दो किलोग्राम नमक। मैंने पचास किलो फ़ीड तैयार करने के लिए फार्मूला बनाया है, लेकिन इसमें दो किलोग्राम नमक जो है वो अतिरिक्त मिला दिया है, इसलिए ये मात्रा आपकी हो गई है बावन किलोग्राम। अब इस बावन किलोग्राम को आप चक्की पर जा कर के पिसवा लीजिएगा। पिसवाने का मतलब आटा नहीं बनवाना है, मीडियम साइज़ में होना चाहिए। इस तरह का आप पिसवाएंगे। अपनी जो भी बछिया तैयार होती, जो भी पड़िया तैयार होती है, पैदा होती है, उसके लिए। अब उसको खिलाना किस प्रकार से है, पहले तो मैं ये बता दूं आप कैसे खिलाएंगे। जो भी हमने फीड तैयार किया है, एक से लेकर के दो महीने तक का जो हमारा बच्चा है, पड़िया है, कटड़ी है, कटिया जिस जो भी आप बोलते हो, उसको केवल हम दूध पिलाएंगे भैंस का। जितनी मात्रा में वो दो बार में, तीन बार में दूध पीना चाहेगी, हम उसको दूध पिलाएंगे केवल दो महीने तक। दूसरी आपके लिए एक बाउंडेशन है कि दो महीने तक हम उसको रस्सी से बांधेंगे नहीं, उसको खुला रखेंगे। हर किसी किसान के घर में एक बरामदा होता है, एक आंगन होता है, घेर होता है, जहां पर हम अपनी कटड़ी, अपनी झोटी को छोड़ सकते हैं। दो महीने तक हमें उसे बांधना नहीं है और टाइम पर जो है उसे दूध पिलाना है। जब दो महीने की हो जाए तो दो से तीन महीने तक आप 100 ग्राम फीड और 25 ग्राम गुड़ एक टाइम देंगे। 100 ग्राम फीड जो भी अभी बनाई है और 25 ग्राम गुड़ एक टाइम। जब तीन से चार महीने की हो जाती है उस समय 200 ग्राम गुड़ और 25 ग्राम फीड एक बार में देनी है, लेकिन देना है दोनों टाइम, सुबह को भी देना है और शाम को, तो इसकी मात्रा डबल हो जाएगी। अब जब चार से छः महीने का समय आता है हमारी कटड़ी का, उस समय हमें 500 ग्राम फीड एक बार में देनी है और 500 ग्राम फीड दूसरी बार में देनी। कुल मिलाकर के एक किलो फीड हमें दिन भर में खिलानी है और गुड़ केवल शाम को एक ही टाइम देनी है, वो भी 50 ग्राम। अब छः से दस महीने का जब वक्त आता है, उम्र आती है हमारी कटड़ी की, तो उस समय हमें दो किलो फीड एक बार में खिलानी है और दोनों बार सुबह शाम की देख लेते हैं तो तीन बार, दो बार में हमारी चार किलो फ़ीड हो जाती है। और पचास ग्राम गुड़ हमें अवश्य देनी है, वो भी शाम को। दो किलो फ़ीड, पच्चीस ग्राम हल्दी दिन में किसी भी टाइम पर, सौ ग्राम गुड़ दिन में किसी भी टाइम पर, यानी कि इसके बाद पानी नहीं पीना चाहिए, कभी भी पिला सकते हैं, खाना पीना खाने के बाद में आप खिला सकते हैं। पचास ग्राम नमक, दस ग्राम सतावर, ये इतनी चीज़ हमें खिलानी है दस से लेकर बारह महीने की उम्र में। और जो फ़ीड है वो एक टाइम नहीं देना, फ़ीड दोनों टाइम देना, दो किलो सुबह, दो किलो शाम को। और जितनी भी हमने वस्तुएँ बताई हैं, जितने भी इंग्रेडिएंट बताए हैं, वो आपको कब देने हैं? शाम को दे सकते हैं, दोपहर में दे सकते हैं, कभी भी दे सकते हैं एक बार। ये तो हो गई हमारी स्पेशल फ़ीड। यदि आप इस फ़ीड को शुरुआत से लेकर के 12 महीने तक प्रयोग करेंगे तो आपकी कटड़ी एक साल के अंदर तीन कुंतल वज़न की हो जाएगी। और तीन कुंतल वज़न की हो जाएगी, उसी समय वो हीट में भी आएगी, गर्भधारण भी करेगी। अब इसके आगे दूसरी वीडियो हमें पार्ट टू और बनानी पड़ेगी, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी, जिसमें हम बताएँगे कि हमारी कटड़ी को कौन से सीमन से एआई करवाना चाहिए, जिससे आगे चल कर के हर साल वो कटड़ी ही दे। दूसरी मेन चीज़, हमारी भैंस जो होती है वो करीब करीब एक साल तक दूध देती है या छः महीने तक दूध देती है, उसके बाद उसकी एआई होती है, हीट में आती है बाद में, तो करीब करीब बच्चा देने में उसे दो साल का वक्त लग जाता है। लेकिन मैं जो फार्मूला तैयार कर रहा हूँ उसमें आपकी साठ बच्चा देने के साठ दिन बाद दोबारा हीट में आएगी और गर्भ धारण करेगी, अगले दस महीने और लेगी, यानी कि हर साल वह एक कटड़ी आपको देगी, कटड़ा नहीं कटड़ी देगी। तो ये वीडियो, शेष वीडियो जो बचा हुआ है, जिसमें हम बताएँगे कटड़ी के लिए सीमन आपको कहाँ से लेना है और स्पेशल डिवॉर्मिंग कैसी करानी है। जैसे ही हमारी कटड़ी जो है पंद्रह दिन की होती है, पंद्रह दिन से लेकर के नौ महीने तक लगातार कौन-कौन से टाइम पर हम डिवॉर्मिंग करानी चाहिए, कौन सी बोलस से करानी चाहिए, ये हमारे अगले वीडियो में आपको देखने की मिलेगी। तो फिर मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय राम जी की।